नमस्कार, वेलकम टू केरियर मंत्रा 9.1 मैं एंकी द्यादव आपकी अपने यूटूब चैनल में आपका साथ करता हूँ आज सी क्लास में हम यूपी टेट का सॉल पेपर 2013 डिसकस करेंगे ये पेपर आपका 27 जून 2013 को हुआ था आज सी क्लास में हम EBS का पार डिसकस करेंगे आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजे और बेल का इकन पर और का क्लिक कर लीजे जिससे क्या होगा कि सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचेंगे चलिए आपका समय बरबाद ना करते हुए चलते हैं फर्स कोश्चन की तरफ आज सी क्लास का फर्स कोश्चन है निम लिखित भारतिय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है आपसे यह पुछा गया है सुमुद्र के किनारे कौन सा राज्य नहीं है आपसे ने गुजरात, गोवा, राजिस्थान और महाराश तो इस question का right answer हो जाएगा आपका क्या राजिस्थान राजिस्थान की कोई भी सुमुद्री सीमा नहीं है गोवा भी सुमुद्र के किनारे बसा हुआ है, गुजरात भी सुमुद्र के किनारे बसा हुआ है महाराज भी, यह तीनों राज्य जो है पश्चिमी तरफ पर बसे हुए है ठीक है, next question की तरफ चलते है किसी नदी के प्रदूशन इस्तर की माप की जाती है किस से माप की जाती है आपको बता रहा ATP, STP, BOD, WPL तो इस question का right answer हो जाएगा, C option is right BOD, BOD क्या होता है, biological oxygen demand होता है क्या होता है, BIO, biological oxygen demand biological oxygen demand इसकी full form होती है तो पानी के अंदर oxygen की कितनी मातरा होती है यह से नपा जाता है, तो इसी से प्रदूशन का पता पड़ता है कि पानी जो है, कितना शुद्ध है, कितना खराब है next question की तरफ चलते है बाइरस संक्रमन से होने वाले रोग है option है, टाइफाइड, कालरा, जुकाम और मलीरिया तो इस question का right answer हो जाएगा क्या? जुकाम, C option is right अब यहाँ पर मैं एक trick बताओंगो आपको जिसमें क्या है, कि वाइरस के संक्रमन से होने वाले सभी वीमारियों के नाम आ जाएगे चली देखते है trick क्या है देखे, इस trick में मैंने सारे जो है वाइरस से होने वाले रोग के नाम यहाँ पर mention किये है, इस trick को समझीए ए चाची, चाची से बोल रहे हैं हम लोग ए चाची, मतलब आपने उनके बच्चों के बारे बोल रहे हैं, सेतानी कर रहे हैं कुछ है तो ए चाची, इन्हें डाटो मत इनके घरे गाल पे चापो ए चाची, इन्हें डाटो मत इनके घरे गाल पे चापो अब सुने, इस trick जो बहुत जीजी है ए से तो हो गया AIDS चाची से हो गया चेचक इन्हें से हो गया influenza, डा से, आगे वाले डा से हो गया आपका डेंगू, ठीक है, टो से हो गया आपका trachoma, मत से हो गया आपका meningitis, इनके जो है silent word है, ठीक है, फिर उसके बाद है, खा, खरे, खा से है खसरा, रा से है रैबीज, गाल से है गलसुआ, पै से है पीलिया, और पा, जो छापो का पा है, लास्ट वाला बर्ड, उसे है पोलियो, पीलिया और पोलियो, तो कौन-कौन से रोग है, AIDS, चेचक, इन्फ्लूएंजा, डेंगू, ट्रैकोमा, मैनेंजाइटेस, खसरा, रैवीज, गलसुआ, पीलिया और पोलियो, ये रोग इनसे होती है, अब देख हमारा आसानी से ठीक हो सकता, आसानी से, ठीक है, नेस्ट कुश्चन की तरफ चलते हैं, भारत में क्रशी को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्पूर्ट तत्व है, निम्ने गुद्में से कौन सा तत्व क्रशी को सबसे ज़्यादा प्रायत करता है, तापमान, हमारा भारत जो है उश्नो और समसीतो उश्नो दोनों कटिवन्दों के बीच में इस्तिते हैं, ठीक है, दोनों कटिवन्दों के बीच में हमारा इस्तिते भारत, ठीक है, नेस्ट कुश्चन देखते हैं हम लोग, फिफ्ट कुश्चन में है, वायु मंदल की सबसे ठंडी परत कौन सी है, option है, ताप मंदल, मद्य मंदल, छोब मंदल, आयन मंदल, तो इस question का right answer हो जाएगा, मद्य मंदल, B option is right, मद्य मंदल, अब मंद्य मंदल, जो है सबसे ठंडी परत क्यों है, जैसे हम atmosphere के मद्य मंदल में प्रिविश करते हैं, तो हर height की according क्या है, इसका temperature गरता चला जाता है, मद्य मंदल क्या ठंडा होता चला जाता है, तो जैसे जैसे हम इसमें उपर बढ़ते जाते हैं, तो temperature क्या होता है, डाउन होता चला जाता है इसमें जो temperature रहता है minus 80 degree Celsius rate तक डाउन हो जाता है ठीक है मद्य मंदल में तो इसलिए ये वाई मंदल की सबसे ठंडी परत बूली जाती है मद्य मंदल next question की तरफ चलते है हमारा निम लिकित में से कौन सी एक green house gas है ठीक है gas के बारे पुछाओ green house gas कौन सी है ये green house gas बारे बहुत important topic है question है और important topic भी है आपके paper के लिहाज से और green house के हर set में एक question पड़ा हुआ है ठीक है तो हर set को आप देख लिए मैंने वीडियो में सारे डाल लगए है sulfur dioxide पर अप्शन है sulfur dioxide second option है oxygen, third option है argon, fourth option है methane तो green house gas इन में सी कौन सी आपको ये बता रहा है तो green house gas आपकी कौन सी है methane gas है इसमें greenhouse gas है आपकी चार green house gas है एक तो है आपकी कौन सी methane है आपकी है carbon dioxide CO2 है फिर आपकी है nitrous oxide N2O है और last है आपकी CFC chlorofluoro carbon ठीक है तो इस तरह से आपकी चार green house gases है next question की तरफ शलते है भारत में project tiger की सुरुबात हुई थी project tiger की सुरुबात कब हुई थी ये आपको बताना है पहरा option है 1973 में 1982 में 1992 में या 1996 में तो ये option is right 1973 में tiger project की स्थाफ में सुरुबात हुई थी ये कब हुई थी ये एक अप्रेल एक अप्रेल 1973 को हुई थी 1973 में हुई थी ये जो सुरुबात हुई थी ये जिम कार्विट नेशनल पार्ग जो की उत्राकंड में है वहाँ से सुरुबात इसकी की गई थी next question की तरफ शलते हैं लोग प्रतवीतल पर उस कालपनिक रेखा को क्या कहते हैं कौन सी कालपनिक रेखा जो 180 डिगरी मेरीडियान या मुत्तर पर खीची गई है ठीक है तो ऐसा है कि हमारी प्रतवी पर कोई रेखा तो खची हुई नहीं हमने खुद भी नहीं खीची है पर इसकी फ़ऑ आँ प्रकाट क्या नहीं है उसमें हमने रेखाई खीची है जैसे कि इस गुलोप के नख्षे को हम क्या है इस तरह से दिखाते है प्र सी पर इंशित है या मलuku चांे पर दीखाते है तो इस क्या है इस पूरे नक्षए में क्या है रेखाई कि तो 180 डिगरी पर जो रेखा खेची गई है उस रेखा को क्या कहते हैं वो हमसे पूछा गया और अंतर राष्टिय तिति रेखा कर्ग रेखा विशुवत रेखा प्रधार या मुत्तर रेखा तो इस question का right answer हो जाएगा अंतर राष्टिय तिति रेखा उसे बोला जाता है अनतर राष्टिय तिति रेखा बोला जाता है ठीक है इसी रेखा के पूर्विय परश्चिमी दो देश अंतर चेत्रों में बाटाया पूरी प्रतवी को next question की तरब शलते हैं निम्लुगित में से राज्य में гल्फ औउ मन्नार मेरीन राष्ट ये पार्क इस्तित है गल्फ और मन्नार जो है कहाँ पर इस्तित आपको ये बताना आ, फिर्स प्रप्शन है गुजरात में, तमिलाडू में, अंधमान दीप में, या फिर पशिम बंगाल में, तो इस question का right answer हो जाएगा, B option is right, तमिलाडू में, मननार की यह जो खाड़ी है, उतले पानी की खाड़ी है, यह जो है, हिंद मासागर के लक्षदीप सागर में एक इस्थित है, और यह जो ख केंदर भी है, यह क्या है, बाइयो रिजर्ब केंदर भी है, मननार की खाड़ी, नेस question देखते हैं लोग, ठीक है, नेस question देखते हैं इसका, जंडगरणा 2011 की अनुसार भारत में, लिंगा अनुपाद, लिंगाओं का अनुपाद पूछा गया, ठीक है, मतलब लिंगा कुर्शों पर कितनी महला हैं भारत में यह पूशा बात हो रही है ठीक है ऑप्शन है 940 पर 1000 पर 940, 1000 पर 916, 1000 पर 920 और 1000 पर 980 महला है ठीक है तो अब इस कुश्चन का राइट अंसर जो होगा वो राइट अंसर बिल्कुश सठी का अंसर तो कोई भी नहीं दिया गया है क्यो इन रूठ जो है हमारा यह उप्शन जाता सही जा रहा है क्योंकि 943 जो है 940 के पास में तो यह ऑंसर हमारा सही हो जाएगा यह अप्शन इस क्यूशन देखते हम लो Went निम लिखित में से किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है? उप्सन है चीटी, कैचुवा, मदबक्खी या तितिली तो इस question का right answer हो जाएगा, B option is right, कैचुवा, कैचुवा जो है, प्राणीयों का, कैचुवा एक ऐसा प्राणीय है, जो कि किसानों का मित्र कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, कि कैचुवा क्या है, कि जमीन के अंदर जाकर के, उपजाव मित्टी को जमीन के ऊपर ले आता है, ठीक है जो जमीन नीचे उपजा होती है उसको खोद-खोद करके ऊपर लिया आता तो इससे क्या खेती अच्छी होती है नेस्ट कोश्चन की तरफ शलते हैं नेस्ट कोश्चन है ट्वेल कोश्चन है पर्यावन को बचाने के लिए चिपको आंदूलन से कौन सा राज जुड़ा हुआ है चिपको आंदूलन जो है किस राज में हुआ है यह आपको बताना है ओप्शन है उत्तपदेश चारकंड उत्रागंड शत्तिसगाँ तो इस question का right answer हो जाएगा उत्तरागंड C option is right उत्तराखंड में जो चिपको आंदूलन हुआ था वो सिंदोरलाल बगोड़ा जी बगोड़ा जी से ही संबंदित है और चंडीपरसाद भट्ट ये दो लोग थे इन्होंने जो है उत्तराखंड के चमूली जिले में किस जिले में चमूली जिले में जो है चिपको आंदूलन की सुरुबात की थी ठीक है कब की थी 1973 में की थी नैस question की दरब चलते हैं हम लोग जीवों के बैवार का अध्धिन क्या आता है तो बैवार जो है जीवों के किस में द्धिन क्या आता है option है ethology, neology, ethology, demology तो इस question का right answer हो जाएगा ethology क्या हो जाएगा आपका? c option is right, ethology ethology में जीवों के बैवार का अध्धिन क्या जाता है ठीक है? next question करते है हम लोग समधरी सहवाल किसका मेहत्मूर सुरू होता है, तो सुमदरी सहवाल option है, chlorine, bromine, iodine, loha, तो इस question का right answer हो जाएगा, C option is right, iodine, अब आप जानते होंगे कि सुमदरी सहवाल जो होते हैं, उसमें क्या होता है, iodine होता है, तो जो स्वेवाल होता है, उसका नाम है आपका क्या है, laminaria, laminaria, laminaria घास भी बुले जाती है, और स्वेवाल भी बुले जाता है, तो laminaria नामक स्वेवाल जो होता है, उससे क्या मिलता है, हमें iodine मिलता है, और iodine की कमी से हमें कौन सा रोग हो जाता है, हमारे गले में गल्सुआ या घ्यांगा रोग हो जाता है क्या हो जाता है घ्यांगा रोग हो जाता है या फिर इसे ग्वाटर भी रोग भी बोलते हैं घ्यांगा रोग या ग्वाटर रोग बोलते हैं ठीक है यह किसकी कमी से होता है आयोडीन की कमी से होता है नेक्स्ट कुस् जो आपकी कौन है? कि लाइकेन के अंदर एक तो रहता है कवक, एक या रहता है कवक और एक रहता है आपका शेवाल, ठीक है? तो दोनों के सहाचयर से लाइकेन आपका रहता है. ठीक है? texto-पसा पर gef होते हैं यह ब्रक्षों, दी सिवारओ, भूतल, चट्टानों और शिलाओं पर पाई आते हैं ठीक है ये काव पाई आते हैं इन सब भी जगों पर पाई आते हैं ठीक है चलिए नेटकोशन देखते हैं कि इतनी डिटेल इसमें है next question नहीं है please चैनल को subscribe करें like करें share करें next question है क्योंकि भी 15 question ही हुए है यह इसलिए डाली आती है वीडियो बीच में slide क्योंकि आप चैनल को subscribe करें like करें और share करें next question देखते हैं हम लोग CNG CNG का इधन के रूप में किस में इस्तिमाल होता है option है बाहनों में उद्ध्योगों में खाना बनाने में और बाहनों एवं उद्ध्योगों में तो इस question का right answer हो जाएगा D option is right बाहनों एवं उद्ध्योगों में CNG का use होता है CNG क्या है compressed natural gas है next question चलते हैं पर्या वरन जागरुपता का किस के द्वारा सच De Ge ace रुप शर्रेहा कि द्वारा शेत्री वद्वन की द्वारा समूबारत की द्वार या अध्यान की द्वारा ठीक है तो इस गोशचन का राइट आर्ट सर हो में LPG वाला और CNG दोनों गैसे इसके question आ गए है अब LPG का संचिप्त रूप क्या है तो इस option पर लेते हैं low paid games, lock, lock passenger गाड़ी, liquidified petroleum gas, local petroleum gas तो इस question का right answer हो जाएगा C option is right, liquidified petroleum gas, ठीक है, इसका प्रियोग जो है इदन के रूप में रुसोई घरों में किया जाता है और इसके अंदर LPG के अंदर आपकी कौन कौन सी gas होती है, butane और propane नामक gases इसके अंदर होती है next question देखते हैं, प्रद्धी पर पहुँचने से पहले ओजुन परत किन करणों का अफ्शोशन करती है, ओजुन परत जो है किन को अफ्शोशन करती है यह आपको बताना है option है, गामा करणों का, X-ray करणों का, परावेगनी करणों का या बीटा करणों का, इस question का right answer हो जाएगा, C option is right परावेगनी करणों का, जो है, ओजुन परत, जो है क्या करती है, आप शोशन कर लेती है, ओजुन परत का, जो क्या ना में, एकाई है, UD tax में वापी जाती है, डापसन में वापी जाती है इस question का right answer हो जाएगा, D option is right, बच्चे देता है, अब इस तंदारी वे जीव होते है, जो की अपने बच्चों को दूद पिलाते हैं, और जो की dark बच्चे देते हैं, बन्तब अंडे नहीं देते हैं, बच्चों को जनम देते हैं, जैसे गाय है, इस तंदारी है, ठीक है, त तो ये बच्चे देते हैं, ठीक है, तो जो चमकादर है, आपकी क्या है, इस तंदारी क्यों, क्योंकि ये direct बच्चे देता है, नेस question की तरफ चलते हैं, पर्यावन की परिवाशा क्या है, option है, ए बायोटिक और बायोटिक घटक, सुमद्र तल के नीचे प्रदभी परवस् को बनाते हैं, नेस question की तरफ चलते हैं हम लोग, निम लिखित, अंतर राश्टी संस्थाओं में कौन सी संस्था बनने जीव सरक्षण के प्रती समर पे थे, option है, यू एन एफ पी, यू एन डीप, यू एन ए एस सी ओ, डवलू एचो, तो इस question का right answer हो जाएगा, ठीक है, इ यू एन एफ एपी, सबकी फ्लूफार्म देख लेते हैं, हम लोग समझते हैं, क्या क्या नेतर है, देखिए, इन में से तो कोई भी सलस्था जो है, आपकी बनेजीव सरक्षण से संबंदित नहीं है, और जब ये paper में question आया था, आप दिमाग में या रहो, सर paper में question कैसे आ या फिर उस question को हटा करके, एक कम number में से marking की जाती है, मतलब कि अगर 1500 question का paper है, तो आपके 149 में से marking की जाएगी, ठीक है, अगर यहाँ पर इन में से कोई भी, इस किसी भी option की जगे पर IUCN डाल देता, IUCN डाल देता, तो हम उस option को click कर देते, IUCN की full form जान दीजे, क्योंकि यह बनने जीब स्रक्षर से समध देते है, IUCN की full form है, International Union for Conjurvation of Nature, यह complete full form मैंने लिख दी है, फिर से repeat कराओ, International Union for Conjurvation of Nature, ठीक है, next question देखते हैं हम लोग, next question है, क्रतिम बर्षा के लिए, मेग बीजन के लिए, प्रियुक्त रसायन है, मतलब क्रतिम बर्षा कराने के लिए, निमलकित में से क्या यूज किया था, यह पूछा गया है, ठीक है, option है, silver nitrate, potassium bromate, silver iodide या potassium nitrate, तो इस question का right answer हो जाएगा, silver iodide, silver iodide की बर्षा कराई जाती है, जिससे क्या है, कि मेग बारिश होने लगती है, देखो होता क्या है, कि जैसे कि सब उच करो, यह बादल है, यह क्या है आपके, बादल है, आपके क्या है, यह बादल है, तो इनके उपर क्या है, आपका एक helicopter जाता है, और helicopter जो है, इनके उपर बारिश करता है, क्या करता है, इसके उपर, बोच हार करता है, कि इसकी, silver iodide की बारिश करता है, तो यूट्री कुलेरिया से, जटोर्फा से, देवदार से, यूके लिप्टिस से, तो इस कुष्षन का राइड अंसर हो जाएगा जटोर्फा से, यह कुष्षन जो है पहले भी आ गया है, पहले पेपरों में जो मैं नकराएं हूं, उनमें यह कुष्षन आ चुका है, ठीक है, तो जटोर्फा जो है, उसमें क्या होता है, कि करी 25 से 35 परसंट तक आपका क्या निकलता, ओईल निकलता, तो उस ओईल के द्वारा हम जो है कार को, बाहनों को अपनों को चला सकते हैं, ठीक है, डीजल की तरह यूज़ कर सकते हैं, और बाहन हमारे चलते हैं, तो इसलिए इसक मो विया है ठीक है इस तरह से तीन-चार फसन है वैसे जटोरफा ही नाम पेपरों में अक्सर कर गया आता है विस वोजन दिवस का मनाता है 16 सेप्टमबर को मना जाता है तो इस पुश्चन है हमारा निम्ल कित में से किस जन्पत में चंद प्रभा पन्ने जीव अभ्यारण इस्थित है आप्शन है लखीमपूर खीरी चंद अली नकलव बाराण सी तो इस कुश्चन का राइट अंसर हो जाएगा चनोली क्या हो जाएगा इसका राइट अंसर चनोली जो में जो है हमारा कौन साइट चंद प्रभा बन्ने जीव अभ्यारण इस्थित है ठीक है यह अभ्यारण जो बना था उननिस सो सत्तावन में बना था कब बना था उननिस सो सत्तावन में बना था और चनोली जिले में ठीक है, option है, हाती, साप, सेर, बकरी, तो इस question का right answer हो जाएगा, आपका क्या, साप, ठीक है, the option is right, ठीक है, देखे, हाती और बकरी, हाती और बकरी, ये वाला, first number वाला, और ये last वाला, हाती और बकरी प्रथम स्रीणी के उभोगता है, साप आपका दृतिय स्रीणी का ठीक है, next question की तरफ शलते हैं अब लोग, जूम खेती, कौन सी खेती, जूम खेती होती है, केरल में, बिहार में, मेगाले में, या फिर तमिलाडू में, तो इस question का right answer हो जाएगा, C option is right, मेगाले राज में जूम खेती होती है, पहाड़ी लाखों में क्या होता है, कि अक्सर जूम केती ही किया तो उसमें खेती होती जूम खेती है, जुम खेती है, जूम कर होती ही, आप जैसी और पहाड़ी पर जा करके, यहां पर खेती की जाईगी, एक जगह नहीं खेती हो रही है दूसरी जगह चले गई तो यही होती है जूम खेती हम लोग शुश्क बरफ किसका ठोस रूप है ऑप्शन है अमोनिया का कारवन डाय उक्साइड का नाइट्रोजन का या फिर ऑक्सीजन का बहुत फेमस कोशन है बहुत इंपोटेंट कोशन ह ठोस बरफ किसे बोलाता है कारवन डाय उक्साइड को शुश्क बरफ बोला जाता है ठीक है यही आज़ी क्लास का लाज कोशन था प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें आपका यूपी टेट आने वाला है आप सभी कोश्वकामना थैंक्यू फॉर व